माफी तो आपको भी मांगनी चाहिए कि आप तार्किक तौर से नहीं बात कर रहे थे। माफी तो आपको भी मांगनी चाहिए, लेकिन आप माफी मंगवा रहे सुधांशु त्रिवेदी से, तो आप सुधांशु जी का जवाब
जब ग, ग, जब कुतर्क होगा
अदिति जी,
ले लीजिए।
जब कुतर्क होगा कुतर्क
अदिति जी हल्की
सुधांशु त्रिवेदी ये
होगा
बात क्या?
कह रहे हैं माफी मांगिए आप
अच्छा
कुतर्क का
इनसे।
ये बताइए हल्की बात क्या?
जवाब के लिए तैयार होना चाहिए।
अरे जनाब क्या बात कर रहे हैं आपने? इतनी हल्की क्या घटिया बात कही मोदी जी के बारे में? कहां से मोदी जी आ गए बीच में? बात थी himanta biswa sarma और राहुल गांधी की, और जो फैक्ट रखा एक गलत रखा हो तो मैं माफी मांगने को तैयार हूं, या तो आपको फैक्ट नहीं पता थे।
क्यों नहीं? हमारा नेता नेता आपका नेता नेता नहीं है।
और दूसरा, नहीं नहीं नहीं, मैंने कोई फैक्ट, अरे मैंने आपके नेता को कोट किया भाई, आपके नेता को कोट किया मैंने, नटवर सिंह को कोट किया है।
क्यों? क्या?
नटवर सिंह हमारे नेता नहीं, आपके नेता थे। और वो सोनिया गांधी को लिखे गए लेटर की बात है जो वोल्कर रिपोर्ट में, वो आपकी नेता है, हमारी नेता नहीं है। और आपने मोदी जी के बारे में इतनी वाहियात और घटिया बात कही, आपको माफी मांगनी चाहिए इस बात के लिए।
अरे उस पर अगर उस पर जाएंगे उस पर जाएंगे उस पर जब ये आपकी आपकी नेता ये आपकी नेता चलिए वो बात कहता हूं।
पहले पहले इसको विड्रॉ करना चाहिए। himanta biswa sarma ने कोई मौत औत की कामना नहीं की, आप सीधे उनकी मौत और ये सब बोलने लगे मोदी जी के लिए। हद होती है, इस ढंग की बात बोलने का औचित्य क्या था?
यही उमा उमा भारती ने कहा था विनाश पुरुष। आप आपके नेता ने कहा था विनाश पुरुष।
अरे भाई मैं कह रहा हूं, आज आपने वही बात रिपीट की, पहले आप माफी मांगिए इस बात के लिए।
आइए इस पर बहस करते हैं। अरे उमा भारती जी ने कहा था कि मोदी जी को विनाश पुरुष।
क्या बात करते हैं भाई?
आइए, अगर एक इस तरह से उद्धृत करने लगेगा तो एक एक चीज निकाल के रख दिया जाएगा।
और अब बताएं उसको। अरे सुनिए, चलिए, अरे सुनिए, हाँ हाँ उसका भी जवाब देता हूं, जवाब सुनिएगा, सुनने का धैर्य रखिएगा उदित राज जी।
उमा भारती आपकी ही नेता थी जिन्होंने कहा था कि मोदी जी विनाश पुरुष हैं।
उमा भारती जी ने जब कहा था, हाँ अरे हाँ हाँ सुनिए, अरे भाई बात तो सुनिए, अरे मेरी भाई बात तो सुनिए।
बोलो,
उमा भारती ने जब बोला था तब वो अलग पार्टी में थी, और जब आई तो उन्होंने कहा था 800 साल तक भारत ने इस व्यक्ति के लिए इंतजार किया है, ये मोदी जी के लिए बोला था 2013 में, 14 में। आप 2007 का कोट कर रहे हैं, कौन सही माना जाए बताइए?
ये कोई मतलब होता? बोला तो
नहीं नहीं, एक सेकेंड,
अरे भाई ये तो पार्टी में नहीं थी, अब जब पार्टी में, आप बोलिए आपने क्या बोला,
नहीं, बोला तो अरे ये ये कुतर्क
एक सेकेंड।
आपने ऐसा यहां पे क्यों बोला?
की बात है। देखिए मुझसे आप कुतर्क नहीं, विनाश पुरुष तो कह दिया था ना, विनाश पुरुष तो कहा था ना
आपने अपने पार्टी मोदी जी की मौत की कामना करने की बात आपने की और यह घटिया आपने जवाब दिया, इसका क्या तर्क था मुझे ये बताइए।
आपके नेता ने ही। अरे छोड़िए, विषयांतर न होइए आप इस तरह से घे
अच्छा, ये किसने बोला था? उदित राज जी, उदित राज जी, मैंने आपको करीब 20 मिनट दिए सर। अब एक, एक अभी आप थोड़ी देर पहले कह रहे थे ना हमारा ये लेवल नहीं, हमारी ये मानसिकता नहीं। अजीज खान जी जरा शांत रहिए, अभी आप, आपको दे रहे हैं मंच, रुक जाइए एक मिनट।
नहीं, शांत है मैं
नहीं, तकलीफ तब हुई
हाँ जी, एक सेकेंड।
भाई, आप पूरे
जब ये
उदित राज जी,
टाइम पे बैठाए हैं, लंबा टाइम दे
माफी नहीं मांग रहे,
चोर की दाढ़ी में
दिया,
तब मैं
तिनका, ये किसने बोला
पच्चीस तीस
तब मैं उस
था?
मिनट।
शब्दों पर आया। माफी मांगना चाहिए इन्हें, इन्हें माफी मांगना चाहिए।
नहीं नहीं, चोर की दाढ़ी में तिनका प्रधानमंत्री के लिए किसने बोला था? उन्हें फिर माफी मांगनी चाहिए आज?
क्यों?
अच्छा,
इनके नेता ए, क्या मोदी जी के लिए इनके नेता ने क्या बोला वो भी तो गिना दे।
अच्छा चलिए, अच्छा चलिए, आदित्य जी, आदित्य जी,
नहीं नहीं नहीं, पहले एक सेकंड रुक जाइए सुधांशु जी, सुधांशु जी,
वो तो उसी
आदित्य
सुधांशु जी एक मिनट।
पार्टी में है।
जी एक बात,
चोर की दाढ़ी में तिनका ये किसने बोला था?
himanta biswa sarma तो पार्टी में नहीं है, अब तो BJP के हैं।
उदित राज जी, चोर की दाढ़ी में तिनका ये किस नेता ने बोला था?
उमा भारती ने बोला था कि मोदी जी विनाश पुरुष है और उसी पार्टी में है।
नहीं नहीं, मैं क्या पूछ रही हूं आपसे, मैं तो congress पार्टी के नेता की बात कर रही हूं आपसे, आप उमा भारती जी की बात कर रहे हैं।
हेमंत बिस्वा सरमा तो BJP में है।
चोर की दाढ़ी में तिनका, ये congress के कौन से नेता ने बोला था?
क्या बोला था?
चोर की दाढ़ी में तिनका कितनी बार बोलूं मैं?
हमारी बात नहीं कहे, अपनी बात उधर की बात नहीं कहे।
क्या
नहीं, आप इन इनसे क्यों नहीं पूछते?
नहीं नहीं, मैं आपसे भी पूछ रही हूं और मैं उनसे भी पूछ रही हूं, आपका सवाल उन्हीं से पूछ रही हूं ना सर, आपके सवाल का जवाब तो उन्हीं से पूछ रही हूं, आपसे जो सवाल है आप अपने सवाल का तो जवाब दीजिए, वो आपके सवाल का जवाब देंगे।
आप इनसे भी तो पूछिए कि उमा भारती ने कहा, अरे आप हम ही से हमेशा पूछा, हम ही से पूछ रहे हैं आप। नहीं, आप भी सवाल नहीं, आप इनसे पूछिए, आप पूछिए।
आप बताइए ना मुझे, चोर की दाढ़ी में तिनका किस congress के नेता ने बोला था?
आप उमा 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 भारती उमा भारती ने कहा था कि विनाश पुरुष की नहीं पूछिए और उसी पार्टी में है।
चलिए कोई बात नहीं, मैं आप सुधांशु जी से पूछती हूँ, आप तो अपने सवाल का जवाब दे नहीं रहे हैं। सुधांशु जी, चोर की दाढ़ी में तिनका
चलिए मैं विवाद
अरे भाई,
ये किस
को
ये ये जवाब देना,
नेता ने बोला था?
नहीं नहीं अदिति जी, मैं मैं दूसरी बात कह रहा हूं, मैं दूसरी बात कह रहा हूं।
ये जवाब दिया, एक बात का जवाब दिया, एक बात का जवाब नहीं दिया। आप जो है हम ही को
नहीं नहीं, हम एक दूसरी, अब बात
सुधांशु जी की आवाज, जवाब ले लीजिए उदित राज, आपने भी सवाल का जवाब नहीं दिया उदित राज जी, थोड़ा
फंसाने की कोशिश करते, इनसे पूछिए।
उदित राज जी, चलिए सारे विषय को टेक्निकल पॉइंट पे लाते हैं।
सा देख लीजिए।
सुनिए, हम टेक्निकल पॉइंट पे लाते हैं। आपकी नजर में, congress की नजर में सद्दाम हुसैन बुरा आदमी है कि ठीक आदमी है? अगर बुरा आदमी है तो जब से सद्दाम हुसैन बने थे 70 के दशक से लेके 2003 तक congress के एक नेता का बयान बता दीजिए जो सद्दाम हुसैन के खिलाफ हो, बताइए। अगर उसको अच्छा आदमी मानते थे, हाँ समर्थन वाले दसियों बयान हैं इंदिरा जी के जमाने से, राजीव जी के जमाने से लेके नरसिम्हा राव के जमाने तक, तो फिर काहे फिर नाराजगी किस बात की?
देखिए, बुरा हो भला वो बात नहीं है, उससे डिटर देखिए
अगर आपकी नजर में वो अच्छा आदमी था तो आपकी तुलना करने में बुराई क्या, आपको प्रॉब्लम क्या हो गई? अगर बुरा था तो कोट करके बता दीजिए कि हमारे फला नेता ने उसको कहा था ये बहुत घटिया आदमी है, इसलिए मुझे बुरा लगा उससे तुलना करना। अच्छे वाले दसियों बयान उपलब्ध हैं। अब आप बताइए अच्छा था कि बुरा था, बोलिए।
ये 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 अंतर्राष्ट्रीय डिप्लोमेसी और सौहार्दता के नियम कानून को बिल्कुल जानते ही नहीं, नहीं इंटरनेशनल रिलेशनशिप को जानते ही नहीं। दूसरे देश का राष्ट्राध्यक्ष बुरा हो भला हो, ये हमारा अधिकार नहीं हस्तक्षेप करने का। ये ये डिप्लोमेसी ये कहती है, इतना तो इनको पता होना चाहिए, बेसिक इथिक्स इन्हें नहीं पता है कि और बेसिक इथिक्स पता हो वो उनके उनके देश के लिए
नहीं तो आज आप क्या मानते हैं, आज क्या मानते हैं आप?
उदित राज जी, इस तरह से डिबेट नहीं होती सर, उदित राज जी ऐसी डिबेट नहीं होती।
वो कैसा है, वो वो, वो मैटर करता है, हम डिटरमिन नहीं करते।
डिबेट के लिए आप सवाल पूछिए, मैं उनसे जवाब दिलवाऊंगी।
लेकिन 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 एक बात है, एक डिक्टेटर, वो आदमी एक डिक्टेटर था।
वो सवाल पूछेंगे तो आपको जवाब देना पड़ेगा सर, या दाएं बाएं मत जाइए, उनका डायरेक्ट क्वेश्चन है उसका डायरेक्ट जवाब दीजिएगा, डायरेक्ट जवाब दीजिए उसका, उनका जो डायरेक्ट क्वेश्चन है सद्दाम हुसैन को लेकर सीधा जवाब दे दीजिए मुझे।
क्या है बताओ?
क्या आप बताएं?
आज जवाब दीजिए, आज की डेट में आप सद्दाम हुसैन को एक घटिया खलनायक मानते हैं या एक ठीक व्यक्ति मानते हैं? आपको बुरा क्यों लगा ये मैं जानना चाहता हूं। अगर हल्के में बात नहीं लेके गंभीरता से करना चाह रहे हैं तो वह तो हल्के में ये बताइए क्या बुरा लगा उसमें?
देखिए, जब एक राष्ट्र, हाँ हाँ मैं आपको बता, देखिए सद्दाम हुसैन एक डिक्टेटर थे वहां पर, लेकिन जहां पाकिस्तान, अफगानिस्तान और भारत का है, तेल हम लेते हैं, एक्सपोर्ट हम करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, देश बुरा हो भला हो, वो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी होती है। लेकिन वहाँ का राष्ट्राध्यक्ष बुरा हो भला हो जो भी कुछ हो, ये उनका मैटर होता है। ट्रांजैक्शंस चाइना से भी ट्रांजैक्शंस है, सबसे ट्रांजैक्शंस होते रहते हैं। आप यह नहीं कह सकते। इंटरनेशनल डिप्लोमेसी को कुछ मापदंड को जान लेना चाहिए। वो एक डिक्टेटर था वो आदमी।
जवाब दे रहे हैं वो आपको, जवाब दे दीजिए, जवाब ले लीजिए। और अजीज खान जी और तौसीफ अहमद खान, मैं आप दोनों को वापस मंच दूंगी, लेकिन इससे पहले इनका झगड़ा निपट जाए जरा, BJP और कांग्रेस का झगड़ा निपट जाए।
आप ये नहीं, ये आप सुन लीजिए, आप सुन तो लिए, वो वो एक डिक्टेटर, ए, एक डिक्टेटर थे, एक डिक्टेटर था वो, एक डिक्टेटर था, वो अपने देश के लिए डिक्टेटर था। शी जिनपिंग अपने देश के लिए डिक्टेटर है। है हिम्मत कहने का कि शी जिनपिंग, मोदी जी बोल दें डिक्टेटर है। ये इंटरनेशनल का वो है, वो है, हमारे नाम होते हैं। लेकिन एज ए इंडिविजुअल वो, वो डिक्टेटर माना, अपने विपक्षियों के एलिमिनेट किया, बहुत सारे चीज किया, इसलिए हमें ऑब्जेक्शन है।
जवाब ले लीजिए सुधांशु जी, सुधांशु जी जवाब जल्दी से, उसके बाद अजीज खान।
वापस ये इनको माफी मांगना चाहिए, इनको माफी मांगना चाहिए, नहीं भारी पड़ेगा।
हाँ, इन्होंने, इन्होंने जो बात कही, नहीं नहीं, इन्होंने जो बात कही,
आज के बाद में कांग्रेस भी तुलना शुरू करेगी इनके नेताओं की, तो फिर होगा। जब आज ये माफी नहीं मांग रहे हैं और तमाम सारे तर्क दे रहे हैं, ये कुतर्क है।
आ, आ, नहीं नहीं नहीं, अभी उदित राज जी,
ये, ये इसमें कहो यस या नो।
उदित राज जी जवाब ले लीजिए,
आप ये सुधांशु जी ये कहे कि ये सही कहा कि गलत कहा, दो में एक चीज कह दें। सुधांशु जी himanta biswa sarma के साथ खड़े हैं कि या, या himanta biswa sarma के स्टेटमेंट
आ, देखिए, आ, देखिए,
जवाब तो ले लीजिए सर, आप बोलते रहेंगे तो जवाब कैसे आएगा, जवाब लीजिए ना।
का विरोध करते हैं, हम यही सुनना चाहते हैं बस।
आ, आ, देखिए उदित राज जी, मैंने बहुत स्पष्ट कर दिया कि उसकी बात को व्यंग में लेना चाहिए, गंभीरता से अगर लेंगे और आपको लगता कुतर्क है तो जाके नटवर सिंह पर मुकदमा कर दीजिए ना कि क्यों किताब में ऐसी बात लिखी है, हमसे क्या बात कह रहे हैं भाई, मैंने तो आपके नेता कोट किया। दूसरा, तुलना की बात जहां तक है, अभी आपने हिटलर की बात कही तो मुझे एक मिनट अपनी बात कह लूं, आपने इतनी देर तक प्रवचन दिया मान्यवर, अब मुझे अपनी बात कह लेने दीजिए।
मेरा जवाब नहीं आया।
उदित राज जी, अभी आपने हिटलर की बात कही तो मुझे एक बात याद आ गई। हिटलर का सबसे राइट हैंड मैन था रुडोल्फ हेस। उनने 1934 में जर्मनी पार्टी के कन्वेंशन में नारा लगवाया था, Hitler is Germany and Germany is Hitler.
और आपकी पार्टी के एक राष्ट्रीय अध्यक्ष थे देवकांत बरुआ, जिन्होंने यही नारा इमरजेंसी में लगवाया था, India is Indira and Indira is India. और आज तक किसी राष्ट्रीय अध्यक्ष ने, कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने माफी नहीं मांगी इस बयान के लिए। तो आज तक ये कांग्रेस का आधिकारिक बयान है और छोटे मोटे नेता का नहीं, राष्ट्रीय अध्यक्ष का बयान है।
ठीक है, अब जल्दी से एक कमेंट यहाँ पे डॉक्टर अजीज खान का लूंगी मैं सब बाद में आप लोगों का झगड़ा भी जारी रहेगा, थोड़ी देर बाद मैं आप दोनों को वापस मंच देती हूँ।
तो भाई हिटलर के साथ मैच तो आपका खा रहा है, हमारा नहीं, आपका मैच खाता है मानसिकता।
उदित राज जी, इसके बाद वापस मंच दूंगी।